तो यह रहा मेरा फेसपैक और यहरी मेरे मम्मी और अभी रैडी है मम्मी लगाने के लिए अपना चेहरा दिखा दो आप आफटर और वह बहुत अच्छा जो और से बहुत अच्छा आप तो guys आपने थोड़ सा यहां पे लगाना है अपने and welcome back to our new video कैसे आप सबी मस्त हैं मस्त रहिए तो guys आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ share करने वाली हूं homemade face बैक जो कि मैं पने face पे apply करने वाली हूं तो कहसी मस को बनाती है आप पर विए से बनाते हैं और क्या कि चिछ रची यह सब कुछ आप लोगों को बताने वाले हो इसमें मेरी हाल करने वाली हूं तो गाइस यहां पर फेस्पैक बनाने के लिए हमने एक कटोरी में दहीं ले लेना है चार चमच एंड उसके वाद हम हल्दी ले लेंगे दो तीन चमच मैंने तो पूरी कटोरी रख लिए हैं यहां पर एक ब्रश हम ले लेंगे उसके बाद हम रोजवाटर ले लेंगे अलवेरा जर ले लेंगे यह जो हनीवाल आप डिबब देकरें इसमें मैंने मुलतानी मीटी रखी है कोई सा भी हमने फेस सिरम ले लेना है और आपने कोई सा भी वा हैं अब टाइम आजाता है इसमें हलदी करने का तो हम इसमें आदा स्पून आपस भी पर लिए के आप्स चाहिए और इसको पॉपर मिक्स करेंगे जब तक इसमें सारा दोनु चीजें आपन ड़ा हो जाती है और इसमें से मॉस्ट जो बिल्कुर गाइब हो जाते इस से में अच्छा काफी स्कीन काफी ग्लोइंग करता है उनकी स्कीन काफी ग्लोइंग हो जाती है तो यह अच्छा है आप अपलाई कर सकते हैं इसको बीइग लीड़ाइट करने का जितनी अग्याक ने करें उससे double quantity में हमने मुलतानी मिटी इसमें एड़ करनी है और देख सकते हैं आपके मैंने थोड़ी ज़्यादा एड़ कर ली थी क्योंकि मेरे मम्मी बापा दोनों ने लगाना था यहां पर तो चलो जी हम इसको एड़ करेंगे बिल्कुल मिक्स करेंगे प्रोपर आपने क्या कर मिक्स करके डालनी है सारे इंग्रियेंट्स की एंड उसको मिक्स करने उनको रेस्ट देना है ताकि वह अच्छे से घुल मिल जाए आपस में बॉनिंग क्रियेट कर ले अच्छी सी तो हांजी यहां पर हमारा मिक्स जो रैडी हो चुका था बिलकुल और में एक हास्से का च बॉल सकते हैं तो हम डाल देंगे दो तीन चमच रोजवाटर के और इसको हमने फिर से मिक्स करना है वैसे जैसे कि आने आपको बताया है कि थोड़ा सा रेस्ट लेके थोड़ा सा टाइम देके अब इसमें तरन आ जाएगी थोड़ा सा एलोविरा जल डालने की तब तक कर लें और अच्छे से मिक्स हो जाएं तो हंजी मिक्स होई नहीं रहें यह तो अभी मुझे लगता है टन आ चुकि हमारी यालोवेरा जल की तो अलोवेरा जल डालेंगे इसमें हमने पतांजली का मैं यालोवेरा जल यूज़ कर रही हो आप कौन सा भी ब्रांड यूज़ कर सकते हैं इसलिए मैं यहां पर वाल जो स्किप कर रही हूं तो मैंने वाल नी डाला है तो हंजी हमने आपको बताया है मिक्स करना है थोड़ा सा टाइम देना है ताकि बोंडिंग अच्छी क्रियट हो जाए ज्यादा अच्छा पैक बने ग्लोईं ग्लोईं हमारी स्कीन हो कितना अच्छा टेक्चर इसका आप देख सकते हो लाइब देख रहे हो आप लोग तो चलो जी गाईज अभी इसमें जो फेस सिरम हंजी भूलीगी मैं फेस सिरम एड़ करने की टरन आ चुकी है तो यहां पर अजी निकली निरा लगता है खाली हो गया तो हम फिर से इसको अच्छे से पंप हमारे के एंड इसमें फिर से हम दो तीन डॉप डाल देंगे चलो जितना डल गया उतना ही सही है तो गाईज जैसे मैंने इसमें फेस सिरम डाला था इसकी पहले फ्रेगनेंस आ रही थी खटी खटी क्योंकि दो तीन दिन पुराना नहीं था तो जैसे मैं मैं इसको डाला तो हंजी क्या मजे की फ्रेगंना नहीं आरि थी आपको मैं बता नहीं सकती तर ना अच्छा लग रहा था ना मुझे तो मैं इसको ऐसे तो देख सकते हो गाइस हमारा फेस पैक रेडी है ममार्थ हो और इस फेस पैक में कोई भी डिफरेंस नहीं है बट यह ज्यादा अच्छा है एस कंप्योर्ट ममार्थ हां जी भार गाणी जा रहे हैं उसके आवाज आ रही है अब इसको हम दो-तिन मिनिट के लिए फ्रीजर में रखेंगे ताकि ठंडा हो जाए और थोड़ा सा सैट हो जाए क्योंकि ठंडा ठंडा फेस पे लगाएंगे तो काफी अच्छा लगेगा और इसका टेक्स्चर भी थोड़ा सा चेंज हो जाएगा तो चलो गाइस फटा फट आपकी स्कीन में दो-तिन मिनिट के लिए अब्सार्ब हो जाता है अपच्छा से इत मिंस कि यह कोई रेक्शन नहीं कर आपकी स्कीन में तो फटा बट से हम इसको ब्रश की हल्प के साथ अपने फेस पे लगा लेंगे आपने फेस को जो बॉश कर लेना है सबसे पहले मस्ट अधे थोड़ा से एंगल से ही नहीं आ रहा था इसलिए मैं ठीक कर रही हूँ मैंने मामारत का भी लगाया हूँ है फेस पेक उसका टेक्श्चर और इसका बिलको सेम रहता है और सेम ही रिजल्ट है बैटर है उससे थोड़ा थोड़ा सा अगर आपकी स्किन पर लगेगा तो ऐसा नहीं है कि आपकी द्याक्शन कर गए हो सकता है कि आपकी स्किन में टैनिंग हो या कुछ पर हो सकता है आपकी skin sunburn हो सकता है, आपकी skin में थोड़ी सी प्रोब्लम होगी, तभी आपकी skin में यह थोड़ा सा लगेगा हमें स्टार्टिंग में और आपने प्रोपर इसको brush के साथ ही लगाना है, यह तो patches patches बन जाते हैं बिल्कुल आपने इसको ऐसा नहीं कि बालों के साथ यह लगना नहीं चाहिए, कोई problem नहीं है, जहाँ जहाँ लगता है, वहाँ बाल लगाते चलो आप इसको पहले खुद को लगा लेते हैं, फिर ममनी को आएंगे अपने नेक के साथ पर लगा लेना है, इसको थोड़ थोड़ रहाँ तो गाईज अभी न मुझे फोन के कैमरा में अच्छे से दिखनी रहा है, मैं प्रोपर लगा लेते हूं इसको मीरर के साथ आपने, फिर आप लोगों से मिलती हूं इसको मारा फेस पैक लग चुका है, अभी मोम और पापा को लगाते हैं, ममी और पापा को दोनों को यह चाहिया जाएंगी, चाहिया नहीं मतने क्या हो जाता है, बट बोलते निये गयते हैं, फेस पैक लगाते रहें अंखी बंद कर रहा था, तो गाइस अभी ममी हो लगाने वाली हो मैं फट अफट से ममी को लगा लेती हूं तो कि हमारे पास अभी कोई कैमरा मैन नहीं है, फिर आप लोगों के साथ में मिलती हूं देख सकते हूं कि बिल्कुल ब्राई हो चुका है मेरा फेस, अभी चलते हैं इसको बॉश कर लेते हैं फटाफट से अभी मैंने फिश बॉश कर लिया और ममी को आप दुनों फिश बॉश कर रहे हैं, लाइट चली ही थे हमारी इन देख सकते हो आपके स्केन कितनी सॉफ्ट हो चुकी है, बिल्कुल भी ऐसे मतलों खिचन जासे पढ़ते हैं, बिल्कुल वाइल जो रूव हो चुका है, देख सकते हो पानी का ग्लास पी लेते हैं, जाई जब आपने फेस पर फेस पर लगानी है, कुछ भी नहीं अपलाई करना है, आपने जस थोड़ा से अलवेरा जल लेना है, उसको अपने फेस पर मसाज करनी है, और इसको ओवरनाइट छोड़ देना है, कल मॉर्निंग में जब हम नहाए इसके बाद हम आपने फेस पर फेश लगाएंगे यहां कोई जोंस अभी आप चीज प्रोड़क्ति उसकते इसको ओवर नाइट छोड़ देंगे जो लोगाई चलते हैं फटाफट से तो गाइस अजर आपको यह रेमेडी पसंद आई है तो लाइक करना पापा ने भी लगा पापा कैसे लगा आपको बहुत अच्छा तो पापने भी अपलाई किया पापा का फेस भी देख सकते आप कितना सुनता लगा अप्सक्राइब अपनी फ्याम्ली को भी लगाओ खुद को भी लगाओ और हफते में आप 2-3 पर यूज कर सकते हो इसा निया कि बाहर-बाहर स से जादा स्किन अच्छी रहती है मैंने भी थोड़ इसी स्किन केर करना स्टार्ट कर दी अपनी जोड़ो गाइस मेलते हूं आपसे न्यू वीडियो के साथ अब तक के लिए बाबाई गाइस बाबाई टाटा